श्रीरामकृष्ण के चरणों में बैठने से ही भारत का उत्थान। एक संस्कृत सुभाषित है जिसे मैंने स्कूल में पढ़ा था। यथा चतुर्भिः कनकम परिष्यते निर्घण छेदन तापताड़नेः तथा चतुर्भिः पुरुषः परिष्यते त्यागेन शीलेन गुणेन कर्मणा। जिस प्रकार से सोने की परीक्षा चार प्रकार से घर्षण के द्वारा, छेदन के द्वारा, तपाकर और पीट कर की जाती है, ठीक उसी प्रकार पुरुष की परीक्षा त्याग, शील, गुण और कर्म के द्वारा की जाती है। संघ के संदर्भ में भी ऐसा कहा जा सकता है। तथा चतुर्भिः संघ परिष्यते। जब कोई संघ, संगठन या संस्थान दीर्घकाल तक अपने आदर्श पर अडिग रहकर अपनी प्रतिष्ठा, मर्यादा को रखकर समाज की उत्कृष्ट सेवा करता है और समाज के द्वारा उसकी अनुशंसा और प्रशंसा उसे मिलती है तो यह उसकी बड़ी उपलब्धि है। उसमें उसकी आदर्श शक्ति, उसके कार्यकर्ताओं की उन्नत चरित्र शक्ति और समाज की विवेकशीलता और उदारता का योगदान होता है। संघ और संस्था की परीक्षा भी सोने के सदृश है, जो समाज के द्वारा विभिन्न कसौटियों पर कसकर खरा उतरने पर समाज उसे अपनी स्वीकृति देता है। समाज देखता है संस्था में त्याग की भावना है या नहीं, संस्था सेवा अपने स्वार्थ के लिए कर रही है या समाज के कल्याण के लिए कर रही है। यह पहली कसौटी है। संस्था में सेवा करने वालों में शील है या नहीं, इनमें विनम्रता है कि नहीं, ये लोगों के प्रति कैसा व्यवहार कर रहे हैं, कहीं सेवा जनित अपने प्रति श्रेष्ठ भावना और सेवा लेने वालों के प्रति हीन भावना तो नहीं है, यह दूसरी कसौटी है। सेवकों में सद्गुण है कि नहीं, ये जो सेवा कर रहे हैं उस सेवा के लिए अपेक्षित गुण, योग्यता इनमें है या नहीं, नहीं तो सेवा के लिए अपेक्षित योग्यता के अभाव में हित के बदले अहित हो जाता है। अतः गुण का होना तीसरा कसौटी है। चौथा और सबसे महत्वपूर्ण है कर्म। सेवकों का कर्म कैसा है? उपयुक्त सभी गुण के संपन्न होने पर भी उन्हें वे व्यवहार में कितना अभिव्यक्त कर पाते हैं, उनका आचरण कैसा है, यह चौथी कसौटी है। युगाचार्य स्वामी विवेकानंद जी द्वारा स्थापित रामकृष्ण संघ भी समाज की इन्हीं कसौटियों में कसकर निकला हुआ सोना है। आज समाज में रामकृष्ण संघ की स्वीकृति है। संघ के सेवा कार्यों की समाज, शासन, प्रशासन द्वारा अनुशंसा, प्रशंसा की जा रही है। इन सब का श्रेय इस संस्था के आदर्श युगावतार भगवान श्री रामकृष्ण की दिव्य शक्ति है। श्री माँ शारदा की ठाकुर से प्रार्थना और उनका अमोघ स्नेह आशीष है। इस महान संघ के संस्थापक योगाचार्य यति सम्राट स्वामी विवेकानंद का त्याग में महान चरित्र, संघ के प्रति दूरदर्शिता, उनका प्रबंधन और प्रमुख दुखारता है। उनके गुरु भाइयों के त्याग, तपोमय, विरागी जीवन तथा उनके अनुयायियों द्वारा की गई शिव भाव से जीव सेवा है। श्री रामकृष्ण संघ की स्थापना का मूल स्रोत श्री रामकृष्ण के हृदय सिंधु से निःसृत जीव दुखारता है। श्री रामकृष्ण की चेतना से एकाकार अभिन्न हृदय स्वामी विवेकानंद ने इसी संवेदना की अनुभूति की और लोक कल्याण और भारत के विकास में श्री रामकृष्ण की ही प्रमुख भूमिका का अपने अंतस्थल में बोध किया। आधुनिक भारत के नवनिर्माता स्वामी विवेकानंद जी ने संयुक्त राज्य अमेरिका से डॉक्टर नंजुंदाव को लिखित पत्र में भारत के उत्थान का मूल मंत्र देते हुए कहा था, श्री रामकृष्ण के चरणों में बैठने से ही भारत का उत्थान हो सकता है। उनकी जीवनी और शिक्षाओं को चारों ओर फैलाना होगा, उन्हें हिंदू समाज के रोम रोम में भरना होगा। यह कौन करेगा? श्री रामकृष्ण की पताका हाथ में लेकर संसार के उद्धार हेतु कौन अभियान करेगा? कौन है जो नाम, यश, भोग, ऐश्वर्य और यहाँ तक कि इहलोक तथा परलोक की सारी आशाओं का बलिदान करके अवनति की इस बाढ़ को रोकने हेतु अग्रसर होगा? कुछ इने गिने युवकों ने इनमें अपने आप को झोंक दिया, अपने प्राणों का उपसर्ग कर दिया, परंतु इनकी संख्या बहुत थोड़ी है। हम चाहते हैं कि ऐसे ही कई हजार मनुष्य आएं और मैं जानता हूँ कि वे आएंगे। वे धन्य हैं जिसे प्रभु ने चुन लिया है। भारत के विकास में परम सहायक श्री रामकृष्ण के जीवन चरित्र और उनके उपदेशों के प्रचार प्रसार के लिए ही स्वामी जी ने एक मई अठारह को श्री रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, जो विश्व प्रसिद्ध है। स्वामी जी ने भारत की उन्नति की परिकल्पना श्री रामकृष्ण के जीवन और संदेशों के परिक्षेप में ही की है। जिस विशाल वट वृक्ष की छाया में आज संपूर्ण विश्व शांति प्राप्त कर रहा है। रामकृष्ण मिशन की विभिन्न क्षेत्रों में सेवाएँ। रामकृष्ण मिशन विभिन्न क्षेत्रों में सेवा के द्वारा समाज, राष्ट्र और विश्व की सेवा में संलग्न है। शिक्षा क्षेत्र में पाँच सौ उनतालीस विद्यालयों एवं महाविद्यालयों, एक विश्वविद्यालय और एक हज़ार छप्पन अनौपचारिक केंद्रों के द्वारा विद्यार्थियों के भौतिक, नैतिक और आध्यात्मिक उत्थान हेतु, आत्मविकास हेतु सतत प्रयत्नशील है। नई पीढ़ी में राष्ट्र सेवा की भावना एवं प्रबुद्ध नागरिक बनने हेतु युवा शिविरों का आयोजन भी किया जाता है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में अपने चौदह चिकित्सालयों 123 चिकित्सा केंद्रों एवं तीन सौ छप्पन चिकित्सा शिविरों के द्वारा लोगों के शारीरिक सुस्वास्थ्य हेतु सेवारत है। देश विदेश में संगठनकालीन स्थिति, भूकंप, बाढ़ और अज्ञात घटनाओं से त्रस्त मानवों की दैनिक अवस्थाओं की पूर्ति हेतु समय समय पर विभिन्न राहत शिविरों द्वारा लोगों की क्षुधा पिपासा शांत कर अपने सामान्य जीवन यापन में सहायता कराता है। यह अध्यात्म पिपासुओं की आध्यात्मिक पिपासा को शांत करने हेतु रामकृष्ण, बुद्ध, ईसा, मोहम्मद, श्री रामकृष्ण, श्री माँ शारदा, स्वामी विवेकानंद, ऋषि मुनियों और शास्त्र के परिक्षेप्य में आध्यात्मिक कक्षाओं का संचालन और आध्यात्मिक शिविरों का आयोजन कराता है, जिससे लोग अपने अपने धर्म भाव में निष्ठा रखते हुए अपना आध्यात्मिक उन्नति कर सके। जीवन के मूल्य लक्ष्य परमात्मा की अनुभूति पर अपने मानव जीवन को धन्य कर सके। संक्षेप में श्री रामकृष्ण मिशन के यही उल्लेखनीय सेवा कार्य हैं। स्वामी विवेकानंद ने स्वयं रामकृष्ण मिशन के नीति नियमों का निर्धारण किया। उन्हीं के द्वारा निर्देशित विधानों पर रामकृष्ण मिशन संचालित है। देश काल परिस्थिति के अनुसार उसकी व्यवस्थाओं में भले ही परिवर्तन हो, लेकिन मूल सिद्धांत और आदर्श अचल है।
संघ सेवा से मुक्ति का द्वार उन्मुक्त। युगाचार्य स्वामी विवेकानंद जी ने संघ में सम्मिलित होकर सेवा करने वाले साधुओं के लिए अद्भुत आदर्श स्थापित किया। उन्होंने कहा कि इस संघ के द्वारा आत्ममुक्ति और जगत कल्याण दोनों हो सकेंगी। यहाँ के सेवक अपनी मुक्ति और लोक कल्याण दोनों के लिए साथ साथ प्रयत्नशील होंगे। आत्मनोमोक्षार्थ जगत सिद्धाय च। इस प्रकार स्वामी जी ने जन्म जन्मांतर से मनोवांछित मुक्ति मार्ग को नारायण भाव से नर की सेवा द्वारा प्रशस्त किया। शांति का सुगम मार्ग। इतना ही नहीं, स्वामी जी ने अशांत चित्त से व्यथित मरुभूमि में शांति के अन्वेषकों के लिए सुगम शांति प्राप्ति का मंत्र भी दिया। अठारह सौ चौरानवे में ही स्वामी जी ने अपने गुरु भाइयों को पत्र लिखा था, जिसमें वे लिखते हैं, जो कोई श्री रामकृष्ण को प्रणाम करेगा तत्काल ही वह स्वर्ण बन जाएगा। इस संदेश को लेकर तुम घर घर जाओ, देखोगे कि तुम्हारी सारी अशांति दूर हो गई है। इन सब सेवा कार्यों के अतिरिक्त युगाचार्य स्वामी जी ने मानव जीवन को स्वर्ण सदृश, विशुद्ध और मूल्यवान बनाने हेतु सरल मंत्र दिया। जो श्री रामकृष्ण को प्रणाम करेगा वह तत्काल सोना बन जाएगा। भगवान श्री कृष्ण भी गीता में कहते हैं, क्षिप्रम भवति धर्मात्मा। भगवान को एकाग्रचित होकर प्रणाम करने से मानव का जीवन तत्क्षण मोह मर्यादित से मुक्त होकर अपने शुद्ध स्वरूप का बोध कराता है। श्री रामकृष्ण के उपदेशों को आत्मसात करने वाले व्यक्ति स्वर्ण बन जाते हैं, वह रत्न बन जाते हैं, जो भूगर्भ गिरी सिंधु से कहीं भी रहें उसे माया रूपी मलिनता स्पर्श नहीं करती, वह विशुद्ध बन जाते हैं। ऐसे ही महान पूज्य सन्यासियों से यह संघ संचालित है। इस संघ में सम्मिलित होने वाले और इससे संयुक्त होकर कार्य करने वाले कार्यकर्ताओं पर श्री रामकृष्ण, श्री माँ शारदा और स्वामी विवेकानंद जी की अमोघ कृपा वर्षित हो, ऐसा उनसे हार्दिक अनुकूल प्रार्थना है।